Shahrukh Khan की जवान फिल्म को भी धूल चटाएगी hrithik roshan की ये फिल्म। hrithik roshan और दीपिका पादुकोण की जोड़ी फिल्म फाइटर में नजर आने वाली है। आजकल ऐसा लगता है कि दीपिका स्पेशल देशभक्ति की फिल्मों के लिए बनी है। आपका क्या कहना है? अगर मेरी ये बात सच लगे आपको तो प्लीज़ वीडियो को लाइक बनता है। और आगे न्यूज़ बहुत सारे हैं मेरे पास ऋतिक के बारे में, और उसमें से एक न्यूज़ ऐसी है लास्ट में जो दूंगा, जो सुनकर आप भी खुश खुशहाल हो जाओगे, ये मेरी पक्की गारंटी है। अब बात करते हैं ऋतिक की आने वाली यानी कि अपकमिंग फिल्म के बारे में। hrithik roshan की वार मूवी के बाद अब वार 2 के बारे में भी ज़्यादा चर्चा हो रहे हैं। hrithik roshan की वार मूवी हम सबको पसंद आई थी, उसमें टाइगर श्रॉफ भी नजर आए थे। अब बात हो रही है वार 2 के बारे में। आपका वार 2 के बारे में क्या कहना है कमेंट में ज़रूर बताएं। bollywood के जाने माने डायरेक्टर यानी कि रोहित धवन की अगली फिल्म में भी hrithik roshan नजर आ सकते हैं। bollywood के जाने माने डायरेक्टर है रोहित धवन सर, मैं भी उसकी मूवी देखता हूँ, बहुत अच्छी मूवी भी बनाते हैं और उसकी अगली फिल्म hrithik roshan के साथ नज़र आ सकती है। अगर वो फिल्म के बारे में आपको पता है, थोड़ी सी भी नॉलेज है, जानकारी है आपके पास, तो कमेंट में बताएं, क्योंकि मैंने इस पे ज़्यादा रिसर्च नहीं किया था। फिल्म रामायण भी काफ़ी चर्चे में है। रिपोर्ट्स के मुताबिक ऋतिक के साथ रणबीर कपूर भी नजर आ सकते हैं। Film Ramayan, Hrithik Roshan is perfect character as Bhagwan Ram. भगवान राम के कैरेक्टर यानी कि उसका जो किरदार निभाएंगे hrithik roshan, तो मेरे ख्याल से तो परफेक्ट लगते हैं hrithik roshan. ठीक है, आपका क्या ख्याल है कमेंट में ज़रूर बताएं। और उसके बाद की न्यूज़ है, फिल्म सतरंगी से भी ऋतिक का नाम जुड़ रहा है। ये कौन सी फिल्म है वो मैं आपको डिटेल में ऐसा लगेगा तो अगला वीडियो उसी पे ला दूंगा। अगर आगे बढ़ने से पहले चैनल पे नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें। hrithik roshan और साजिद खान ने भी एक फिल्म के लिए हाथ मिला है। साजिद खान सर भी बहुत ही अच्छी फिल्म बनाते हैं, मैं भी देखता हूँ, मैंने कई सारी फिल्म उनकी देखी है। और hrithik roshan भी उसके साथ काम करने वाले हैं, ऐसी न्यूज़ आई है तो बहुत ही धमाल यानी कि बहुत ही बढ़िया ही फिल्म हो सकती है। दोनों ने हाथ मिला लिया है। ये लास्ट न्यूज़ ऐसी है जो सुनकर आप भी खुश खुशहाल हो जाओगे। मैंने पहले ही वीडियो में स्टार्टिंग में ही बता दिया था, अब फाइनली बता दूं कि लास्ट न्यूज़ क्या है। तो लास्ट न्यूज़ ये है कि krrish 4 यानी कि हम सबकी फेवरेट रही है krrish movie, अब उसका तीसरा भाग आने के बाद अब चौथा पार्ट भी आ रहा है। यानी कि न्यूज़ ये है कि krrish 4 की शूटिंग अगले साल शुरू हो सकती है।
फाइनल नहीं कह सकता हूँ कि शुरू हो गई है, पर शुरू हो सकती है। अगर वीडियो में ऑडियंस का प्यार ऐसा ही बना रहा तो क्रिश 4 के पास भी है जानकर, क्रिश 4 बना, सॉरी वो गलती हो गई, क्रिश के लिए जानकारी अगर आप सपोर्ट करते हो तो पक्का मेरे को विश्वास है कि hrithik roshan krrish 4 लेकर जरूर आएंगे। आज के लिए इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि आप लोग वही नहीं करते हो यार। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।